व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो दोस्तों? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। आज हम बात करने वाले हैं एट्थ कॉन्टिनेंट, जिसे, जिसका नाम है zealandia. बेसिकली जो हमारे अदर सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं वो North America, South America, Europe and Asia, Africa, Australia and Antarctica है। लेकिन हम आज बात करेंगे अर्थ कॉन्टिनेंट्स zealandia के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। zealandia वर्ल्ड का आठवां कॉन्टिनेंट है। Zealandia split from Gondwana about 80 million year ago. Zealandia ऐसा माना जाता है कि गोंडवाना से 80 मिलियन ईयर एगो स्प्लिट हुआ था। And it submerge completely about 23 million year ago, और यह कम्प्लीटली सबमर्ज हो गया था 23 million year ago. And recently researchers from GNS science of New Zealand release map of Zealandia. हाल ही में GNS science of New Zealand के वैज्ञानिकों ने zealandia का मैप रिलीज किया। अब GNS_science क्या है? GNS_science न्यूजीलैंड का क्राउन रिसर्च इंस्टीट्यूट है, जिसका फोकस जियोलॉजी, जियोफिजिक्स और न्यूक्लियर साइंस पे होता है। जियोफिजिस्ट ब्रूस लुएंडेक ने इस टर्म और कॉन्सेप्ट का सबसे पहले यूज 1955 में किया था। टिल 2017, 2017 तक zealandia को एक माइक्रो कॉन्टिनेंट्स के नाम से जाना जाता था, जैसे मेडागास्कर को जाना जाता है। इन 2017, 2017 में साइंटिस्ट ने एक पुष्टि कर दी, कंफर्म कर दिया कि, कि अर्थ कॉन्टिनेंट्स जो है एग्जिस्ट करता है, इसकी पुष्टि हो गई थी। लेकिन इसे ड्राउंड कॉन्टिनेंट माना गया क्योंकि यह सबमर्ज था वाटर में। इन 2020, 2020 में रिसर्चर्स के अकॉर्डिंग zealandia उन सभी कंडीशंस को कंप्लीट करता है जो एक कॉन्टिनेंट होने के लिए नेसेसरी है। तो चलिए देखते हैं कि एक कॉन्टिनेंट होने के लिए नेसेसरी कंडीशंस कौन-कौन से हैं। इसमें पहला है, a continent must have a elevation above that of a ocean floor surround it. Means जो कॉन्टिनेंट है उसके किनारे जो ओशियन फ्लोर है उसके तुलना में जो कॉन्टिनेंट है उसका एलिवेशन जो है एबव होना चाहिए। And second, a continent crust of continent must contain a wide range of igneous rock, sediment rock and metamorphic rock. Means जो कॉन्टिनेंट के कॉन्टिनेंट क्रस्ट है उसमें एक वाइड रेंज में जो है इग्नियस रॉक, सेडिमेंट रॉक और मेटामॉर्फिक रॉक होने चाहिए। And third is crust must be thicker and less dense than ocean crust. Means जो कॉन्टिनेंट के क्रस्ट हैं वो काफ़ी थिकर और लेस डेंस होना चाहिए as compare to ocean crust. And fourth and last is a well defined extent that is large enough to be constitute a continent. Means एक वेल डिफाइन उसका एक्सटेंस होना चाहिए, फैला होना चाहिए, जो एक कॉन्टिनेंट कहने लायक हो, इनफ हो उसके लिए।
Both bathymetry map and tectonic map of continent release by GNS science. GNS science of New Zealand द्वारा दो तरह के मैप रिलीज किए गए हैं, बैथीमेट्री मैप और टेक्टोनिक मैप। बैथीमेट्री मैप से हमें पता चलता है कॉन्टिनेंट के इंटीरियर स्ट्रक्चर के बारे में, वहीं टेक्टोनिक मैप से हमें एज, टाइप ऑफ क्रस्ट पता चलता है, फॉल्ट और वोल्केनो ऑफ क्रस्ट जो है पता चलता है। The data for bathymetry map given by sea bed 2013 project means जो बैथीमेट्री मैप बनाने में जो डाटा यूज हुआ है वो सी बेड 2013 प्रोजेक्ट से लिया गया है। अब ये सी बेड 2013 प्रोजेक्ट क्या है? यह जो है एक ग्लोबल इनिशिएटिव है जिसके तहत 2030 तक हमें ओशियन फ्लोर का मेजरमेंट करना है। ये एक मुहिम है, एक भौगोलिक मुहिम है सी बेड 2013 प्रोजेक्ट। चलिए हम zealandia को मैप से समझते हैं। zealandia बेसिकली ऑस्ट्रेलिया के ईस्ट में लोकेट करता है। चलिए इसको हम जूम फिगर में देखते हैं। ये हमारा ऑस्ट्रेलिया है और ऑस्ट्रेलिया के ईस्ट में ये हमारा जो है zealandia है। zealandia का 94% जो पार्ट है वो अंडर वाटर है और इसका एरिया जो है 5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है। और zealandia के ईस्ट में पैसिफिक ओशियन है और वेस्ट में तैस्मन सी है। ऐसा नहीं है कि zealandia जो है कम्प्लीटली अंडर वाटर है, इसके कुछ पार्ट जो है ऊपर भी हैं, जैसे यहाँ न्यूजीलैंड है और यहाँ न्यू कैलेडोनिया है। और zealandia को हम एक और नाम से जानते हैं जो है यहाँ लिखा हुआ है ते रियू ए मोआउ।